ओम शान्ती, 25-2024 के साकार अनमोल धार्ना युक्तिश्वरिय महावाक्य हैं, मेथे बच्चे, बाजोली का खेल याद करो, इस खेल में सारे चक्र का ब्रह्मा और ब्रह्मों का राज समाया हुआ हैं? कोश्चन, संगम युकपर बाप से कुन सा वर्षा सभी बच्चों को प्राप्त होता है? अंसर इश्वर ये बुद्धी का? इश्वर में जो गुण हैं, वैह हमें वर्षे में देते हैं हमारी बुद्धी हीरे जैसी पारस बन रही हैं अभी हम ब्रह्मन बन बाप से बहुत भारी खाजाना ले रहे हैं सर्व गुणों से अपनी जोली भर रहे हैं ओम शन्ति आज हैं सत्गुरु वार ब्रश्पति वार दिनों में भी कोई उत्तन दिन होता है ब्रश्पति का दिन उंच कहते हैं न ब्रश्पति अर्थात व्रक्ष्पति डे पर स्कूल वा कॉलेज में बैठते हैं अभी तुम बच्चे जानते हो इस मनुस्य स्रिष्टी रूपी जाड का बीजरूप है बाप और वह आकाल मुरत है आकाल मुरत बाप के आकाल मुरत बच्चे आत्मा को काल नहीं खाता आत्मा अजर है, अमर है, अविनाशी है सिरफ चोला चेंज करती है तो इसलिए बाबा ने कहा अकाल मूरत के बच्चे हैं कितना सहज है मुश्किलाद सिरफ याद की है जो बच्चों को बाबा की याद थैरती नहीं याद से ही तो विकर्म बिनाश होते हैं पर अविनाशी बेहद की दशा है एक होती है हद की दशा और दूसरी होती है बेहद की बाप है व्रक्ष पती व्रक्ष के पहले पहले ब्राह्मन निकले तो बाप कहते हैं मैं व्रक्ष पती सत चीत आनंद स्वरूप हूँ फिर महिमा गाते हैं ज्यान का सागर शान्ती का सागर प्यार का सागर आदे आदे तुम जानते हो सत्युग में देवी देवताई सब शान्ती पवित्रता के सागर हैं भारत सुक शान्ती पवित्रता का सागर था क्योंकि सबी वहां पर संपूर्ण निर्विकारी थे सोला कला संपूर्ण संपूर्ण निर्विकारी हर परकार की मर्यादा थे पुर्शो तम थे उनको कहा जाता है विश्यू में शान्ती तुम हो ब्राहमन बास्तों में तुम भी अकाल मुरत हो हरी एक आतमा अपने तक्त पर विराजमान है यह सब चेतने अकाल तक्त हैं ब्रोकूटी के बीच अकाल मुरत आतमा विराजमान है जिसको सितारा भी कहा जाता है व्रक्षपती बीजरूप को ज्यान का सागर कहते हैं तो जरूर उनको आना पड़े पहले पहले ब्रहमन चाहिए प्रजया पिता ब्रह्मा के एडॉप्टिड चिल्रन तो जरूर मम्मा भी चाहिए तो तुम बच्चों को बहुत अच्छी रिते समझाते हैं जैसे बाजोली खेलते हैं उनका भी अर्थ समझाया है बीजरूप शुब बाबा है फिर है ब्रहमा ब्रहमा द्वारा ब्रहमन रचे गई इस समय तुम कहेंगे कि हम सो ब्रहमन, सो देवता सो क्षत्री, सो वैशे, सो शुद्र फिर ब्रहमन बनते हैं पहले हम शुद्र थे अब फिर से बाब पुर्शोत्तम बुद्धी बनाते हैं हीरे जैसे पारस बुद्धी बनाते हैं ये बाजोली का राज भी समझाते हैं शिप बाबा भी हैं प्रजय पिता ब्रह्मा और अडॉप्टेड बच्चे सामने बैठे हैं अभी तुम कितनी विशाल बुद्धी बने हो ब्रह्मान सो फिर देवता बनेंगे अभी तुम इश्वरिय बुद्धी बनते हो जो इश्वर में गुण हैं वह तुमको वर्से में मिलते हैं समझाते समय यह भूलो मत इश्वरिय ग्यान है शुब भगवानों वाच्चे है भगवान का दिया हुआ ग्यान हम आप सबको दे रहें यह बावनी का समझाते समय भूलो मत बाप ग्यान का सागर है नमबर वन उनको ज्यान इश्वर कहा जाता है ज्यान सुनाने वाला इश्वर ज्यान से होती है सदगती पतितों को पामन बनाते हैं ज्यान और योग से भारत का प्राचिन राज्योग मशूर है क्योंकि आइरन एज से गोल्डन एज बना था यह तो समझाये हैं कि योग दो प्रकार का हैं वह है हट योग और यह है राज योग वो हद का और यह है बेहद का वह है हद के सन्यासी और तुम हो बेहद के सन्यासी वह कहरबार छोड़ते हैं तुम सारी दुनिया का सन्यास करते हो अभी तुम हो प्रजा पिता ब्रह्मा की संतान ये छोटा सा नया जाड़ है तुम जानते हो पुराने को नया कर रहे हैं सेपलिंग लग रहा हैं बरोबर हम बाजोली खेलते हैं हम सो ब्रह्मन फिर हम सो देवताईं सो अक्षर जरूर लगाना हैं सिरफ हम नहीं हम सो शुद्र थे हम सो ब्रह्मन बने आधी-आधी ये बाजोली बिल्कुल भी भोलने नहीं चाहिए यह तो बिल्कुल सहच है छोटे छोटे बच्चे भी समझा सकते हैं हम 84 जन्म कैसे लेते हैं सेरी कैसे उत्रे हैं पिर ब्राह्मन बन चढ़ते हैं, ब्राह्मन से देवता बनते हैं, अभी ब्राह्मन बन बहुत भारी खजाना ले रही हैं, जोली भर रही हैं, ज्यान सागर कोई शंकर को नहीं कहा जाता, वो जोली नहीं भरते हैं, वेह तो चित्र कारू ने बना दिया हैं, शंकर की बात ही नहीं विश्नु और ब्रह्मा यहां के हैं लक्ष्मी नारेन का उगल रूप उपर में दिखाया है यह है इनका ब्रह्मा का अन्तिम जनम पहले पहले वह विश्नु था फिर 84 जनमों के बाद यह ब्रह्मा बना है इनका नाम मैंने ब्रह्मा रखा शिप बाबा ने ही इनका नाम ब्रह्मा रखा इनका नाम बदल दिया क्योंकि सन्यास किया शुद्र से ब्रह्मन बने तो नाम बदल दिया बापने बहुत रमनिक नाम रखे हैं तो अब तुम समझते हो, देखते हो व्रक्ष्पती इस रत में बैठा है उनका यह अकाल तक्त है इनका भी है इस तक्त का लोन लेते है उनको अपना तक्त तो मिलता नहीं कहते हैं मैं इस रत में विराजमान होता हूँ पहचान देता हूँ मैं तुम्हारा बाप हूँ सिरफ मैं जनम मरण में नहीं आता हूँ तुम आते हो अगर मैं भी आऊं तो तुमको तमू परधान से सतो परधान कौन बनाएंगे बनानी बाला तो चाहिए न इसलिए ही मेरा ऐसा फार्ट है मुझे बुलाते भी है हे पतित पावन आओ निराकार शिबाबा को आतमें पुकारती है क्योंकि आतमाओं को दुख है भारत वासी आतमे खास बुलाती है कि आकर पतितों को पावन बनाओ सत्युक में तुम बहुत पवित्र सुखी थे कभी भी पुकारते नहीं थे तो बाप खुद कहते हैं तुमको सुखी बनाकर मैं फिर वानकृस्त में बैठ जाता हूँ, वहां मेरी दरकार ही नहीं, भक्ति मारग में मेरा पार्ट है, फिर मेरा पार्ट, आधा कल्प नहीं, ये तो बिल्कुल सहज है, इसमें किसका प्रशन उठ नहीं सकता, गाइन भी है, दुख में सिमरन सब कर सुख में करे न कोई, सत्यु क्रेता में भक्ति मारग होता ही नहीं, ज्यान मारग भी नहीं कहेंगे, ज्यान तो मिलता है संगम पर, जिस से तुम 21 जनम प्रालब्द पाते हो, नंबर वार पास होते हो, फेल भी होते हो, तुमारी यह युद चल रही है, तुम देखते हो, जिस रत पर बाप विराजबान हैं, वेह तो जीत लेते हैं, फिर अनन्य बच्चे भी जीत पा लेते हैं, जैसे कुमार का है, फलानी है, जरूर जीत पाईगी, बहुतों को आप समान बनाती हैं। तो बच्चों को यह बुद्धी में रखना हैं, यह बाजोली है, छोटे बच्चे भी यह समझ सकते हैं, इसलिए बाबा कहते हैं बच्चों को भी सिखलाओ, उनको भी बाप से वर्सा लेने का हक है, जैस्ती बात तो है ही नहीं, थोड़ा भी इस ज्ञान को जानने से ज्ञा का विनाश नहीं होता, स्वरग में तो जरूर आ जाएंगे, जैसे क्राइस्ट का स्थापन किया हुआ, क्रिश्चन धर्म कितना बड़ा हैं, यह देवी देवता तो सबसे पहले और बड़ा धर्म हैं, जो दो यूग चलता है, तो जरूर उनकी संख्या भी बड़ी होनी च हिंदू क्यों कहते हैं, तो माया ने बुद्धी को बिलकुल ही मार डाला है, तो यह है खाल हो गया, बाप कहते हैं, माया को जीतना कोई कठिन बात नहीं है, तुम हर कल्प जीत पाते हो, सैना होना, बाप मिला है इन विकारों रूपी रावन पर जीत पहनाने के लिए, पर ही दशा आती हैं अभी सभी पर राहु की दशा है बाप व्रक्षपती आती हैं तो जरूर भारत पर व्रढूर। ब्रस्पती की दशा बैठेगी इसमें सब कुछ आ जाता है तुम बचे जानते हो हमको निरोगी काया मिलती है वहा मृत्यू का नाम नहीं होता, आम और लोग है न, ऐसी नि कहेंगे की फलाना मरा, मरने का नाम नहीं होगा, एक शरीर चौर दूसरा ले लेते हैं, शरीर लेने और चौ्डने पर खुशी ही रहती है, गम का नाम नहीं, तुम पर अभी प्रिश्पत की दशा हैं, सब पर तो ब्रिस्पत की दशा हो न सके स्कूल में भी कोई पास होते हैं कोई ना पास होते हैं यह भी पाक्षाला है तुम कहेंगे हम राज्योग सीखते हैं सिखलाने वाला कौन है? बेहद का बाप तो कितनी खुशी होनी चाहिए इसमी कोई और बात नहीं है पावित्रता की मुख्य बात है लिखा हुआ भी है हे बच्चो देही सहीत देह के सब संबन छोड़ मामे कम याद करो यह गीता के अक्षर है यह गीता एपिशोड चल रहा है उसमें भी मनुश्यों में ने अगड़म बढ़गम कर दिया है आते में नमक कुछ है बात कितनी सहज है जो बच्चा भी समझ जाए बाबा इतना सहज करके समझाते हैं बाबा कहते चोटा बच्चा भी समझ जाए फिर भी भोलते क्यों हों भक्ती मार्ग में भी कहते थे बाबा आप आएंगे तो हम आपके ही बनेंगे दूसरा ना कोई हम आपके बन आपसे पूरा वर्षा लेंगे बाप का बनते ही है वर्षा लेने के लिए एडॉप्ट होते हैं जानते हैं बाप से हमको क्या मिलेगा तुम भी एडॉप्ट हुए होना जानते हो हम बाप से विश्व की बादशाही लेते हैं बेहद का वर्षा लेंगे और कोई मिममत नहीं रखेंगे समझो कोई का लोकिक बाप भी है उनके पास क्या होगा करके लाक डेड़ लाक होगा ये बेहद का बाप तुमको बेहद का वर्षा देते हैं तुम बच्ची आधाकल्प जूटी कथाएं सुनते आई हो आप सच्ची कथा बाप से सुनते हो तो ऐसी बाप को यान्द करना चाहिए न ध्यान से सुनना चाहिए हम सो का अर्थ भी समझाना है वेह तो कह देते हैं आत्मा सो परमात्मा ये चुरासी जन्मों की कहानी तो कोई बता न सके बाप के लिए कहते हैं कुत्ते बिल्ली सम्मे है बाप की गलानी करते हैं न यह भी ड्रामा में नूंद है कोई पर दोश नहीं रखते हैं ड्रामा ही ऐसा बना हुआ है, तुमको जो ग्यान से देवता बनाते हैं, तुम फिर उनको ही गालियां देने लग पड़ते हो, तुम ऐसे बाजोली खेलते हो, ये ड्रामा भी बना हुआ है, मैं फिर आकर तुम पर उपकार करता हूँ, जानता हूँ तुमारा भी दोश नहीं ये खेल है, काहनी तुमको समझाता हूँ, ये है सची सची कथा, जिससे तुम देवता बनते हो, भक्ती मारग में फिर धेर कथाईं बना दी हैं, एम अब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, वह सब हैं गिरने के लिए, उस पार्शाल में विद्या पढ़ाते हैं, फिर भी शरीर न निर्वाह के लिए बैठ कथा सुनाते हैं, लोग उनके आगे पैसे रखते जाते हैं, प्राप्ती कुछ भी नहीं, तुमको तो अभी ज्यान रतन मिलते हैं, जिससे तुम नई दुनिया के मालिक बनते हो, माहा हर चीज नई मिलेगी, नई दुनिया में सब कुछ नया होग हीरे ज्वारात आदी सब नई होगे, अब बाप कहते हैं, और सब बाते तुम छोड़, बाजोली याद करो, फकीर लोग भी बाजोली खेलते तिर्थों पर जाते हैं, कोई पैदल भी चाते हैं, अभी तो मोटरे एरोपलेन आदी निकल पड़े हैं, गरीब तो उनमें जा कोई बहुत शर्दा वाले होते हैं, तो पैदल भी चले जाते हैं, दिन प्रति दिन साइन्स से बहुत कुछ मिलता जाता हैं, यह है अल्प काल का सुख, गिरते हैं तो कितना नुकसान हो जाता है, इन चीजों में सुख है, अल्प काल के लिए, बाकी फाइनल मोत भरा हुआ है वह है साइन्स तुम्हारी है साइलेंस बाप को याद करने से सब रोग खतम हो जाते हैं निरोगी बन जाते हैं अभी तुम समझते हो सत्तिग में एवर हेल्दी थे यह 84 का चक्र फिरता ही रहता है पाप एक ही बार आकर के समझाते हैं तुमने मेरी गलानी की है अपने को चमाट मारी है गलानी करते करते तुम शुद्र बुद्धी बन पड़े हो सिख लोग भी कहते हैं जब साहिब तु सुख मिले अर्थात मन मनापाओ अक्षर ही दो हैं बाकी जास्ती माथा मारने की दरकार ही नहीं यह भी बाप आकर की समझाते हैं अभी तुम समझते हो साहिब को याद करने से तुमको 21 जनम को सुख मिलता है वेह भी उसका रास्ता बताते हैं परन्तु पूरा रास्ता तो जानते ही नहीं सिमर सिमर सुख पाओ तुम बचे जानते हो बरो बर सत्यूग में बिमारी आदी दुख की कोई बाती नहीं होती यह तो कॉमन बात है उसको सत्यूग गोल्डन एज कहा जाता है इसको कल्यूग आईरन एज कहा जाता है श्रिष्टी का चक्र फिरता रहता है समझानी कितनी अच्छी है बाजोली है अभी तुम ब्राह्मन हो फिर देवता बनेंगे यह बाते तुम भूल जाते हो बाजोली याद हो तो यह ज्यान सारा याद रहे ऐसे बाप को यान्द कर रात को सो जाना चाहिए फिर भी कहते हैं बाबा बूल जाते हैं माया घड़ी घड़ी भुला देती है लड़ाई है तुम्हारी माया के साथ फिर आदा कल्ब तुम उन पर राज्य करते हो बाप तो सहज बताते हैं नामी ही है सहज ग्यान सहज याद बाप को सिरफ याद करो क्या तकलिप देते हैं भक्ति मार्ग में तो तुमने बहुत तकलिपें ली हैं, दीदार के लिए गला काटने को तैयार हो जाते हैं, काशी कलवट खाते हैं, हाँ, जो निश्चे बुद्धी होकर के करते हैं, उनके फिर विकर्म बिनाश होते हैं, फिर नई सिर्फ शुरू होगा हिसाब किताब, ब मेरी पास तो कोई आते नहीं, कितनी सहज बात है, ये बाजोली भी, बाजोली भी, बाजोली तो बुढ़ों को भी याद करनी चाहिए, बच्चों को भी याद रहनी चाहिए, अच्छा मिठे मिठे, सिक्के लदे, बच्चों प्रते, मात, पिता, बाप, दादा का याद प हम रोहानी बच्चों की रोहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गोड मॉर्निंग डाइमन मॉर्निंग ओम नमस्ते धार्ना के लिए मुख्य सारे हैं व्रेक्षपती बाप से सुक्षान्ति पवित्रता का वर्सा लेने के लिए अपने आपको अकाल मुरत आत्म समझ बाप को याद करना है इश्वरिय बुद्धी बनानी हैं सेकिन बाप से सच्ची कथा सुनकर दोसरों को सुनानी हैं माया जीत बनने के लिए आप समान बनानी की शेवा करनी हैं बुद्धी में रहे हम कल्प कल्प के विजयी हैं बाप हमारे साथ है वर्तान निर्बल से बल प्रवान बन असंभो को संभो करने वाली हिम्मत बान आत्मभाव। स्वस्टी करन। हिम्मत बच्चे मददे बाप इस वर्दान के आधार पर हिम्मत का पहला द्रड संकल्प किया कि हमें पवित्र बननाई ही हैं और बापने पदम गुणा मदद दी हैं कि आप आत्मभाव अनाधी आधी पवित्र हो अनेक बार पवित्र बनी हो और बनती रहेंगी अनेक बार की समर्ती से समर्थ बन गए निर्बल से इतने बलवान बन गए जो चैलिंज करते हो कि विश्व को भी पावन बना करके ही दिखाएंगे जिसको रिशी मुनी महन आत्माई समझती हैं कि परवृत्ति में रहते पवित्र रहना मुश्किल है उनको बाप अती सहज कर समझाते हैं आप फिर अती सहज कहते हो स्लोगन दुर्व संकल्प करना ही वर्थ लेना है सच्चे भक्त कभी वर्थ को तोड़ते नहीं है अव्विक्त इशारा है किसी से कोई सेल्वेशन लेकर के फिर सेल्वेशन दे ऐसा संकल्प में भी ना हो इसको कहा जाता है बैगर टू प्रिंच स्विम लेने की इच्छा वाले नहीं इस अल्प काल की इच्छा से बैगर अल्प काल के साधनों को सविकार करने में बैगर ऐसा बैगर ही संबन मुरत बन सर उपर उपकार कर सकता है ओम शंति